Hello everyone, welcome back. तो जो कल मैथ्स बोर्ड का पेपर हुआ था उसका अपन Set 2 65/4/2 कोड नंबर का पेपर के SpeedSolutions देखेंगे। फटाफट डिस्कशन करने वाले हैं यार कि क्वेश्चन कैसे हैं, किस तरह से अप्रोच कर सकते हैं। तो आई होप इंस्ट्रक्शंस आप सबने पढ़े होंगे, है ना। तो फर्स्ट वाले पर आ जाते हैं, सेक्शन ए का ही अपना सवाल है। तो इसके अंदर हमें लाइंस दे रखी है ना, तो कौन कौन सी लाइंस दे रखी है इसकी एक बार अपन अगर बात कर लें तो आ, हाँ ओके। तो दो लाइंस दे रखी है, one minus x by two और y minus one by three z by one, और ये परपेंडिकुलर है तो लाइंस परपेंडिकुलर होती है तो उनका डॉट प्रोडक्ट क्या होता है, जीरो। तो एक बार इसको थोड़ा सा आपको यहाँ पे रीराइट करना पड़ेगा, है ना। One minus x by two को आपको पहले लिखना पड़ेगा x minus one upon minus two, y minus one by three चलने दो, जेड अपॉन वन चलने दो। ये इसके डायरेक्शन रेशियो हो गए पहली वाली लाइन के। दूसरी वाली लाइन को भी रीराइट करोगे, टू एक्स माइनस थ्री है, ऊपर नीचे टू से डिवाइड करेंगे तो x minus three by two और नीचे टू पी का आधा, फिर y अपॉन माइनस वन और फिर z minus four by seven. क्योंकि ये दोनों परपेंडिकुलर है तो इनका डॉट प्रोडक्ट जीरो कर देंगे, यानी minus two p minus three plus seven बराबर जीरो। यहाँ से p की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी टू। तो बड़ा ही आसान सा सवाल था। नेक्स्ट पर आते हैं, लीनियर प्रोग्रामिंग का सवाल है। Four x plus four, four x plus y, इसको मैक्सिमाइज करना है और पॉइंट्स इन्होंने खुद ने ही हमें निकाल कर दे दिए हैं। और पॉइंट्स ये वाला जो पॉइंट आ रहा है हमें दिख रहा है, ये कौन सा पॉइंट आ रहा है, ये आ रहा है जीरो कॉमा फिफ्टी। फिर ये वाला पॉइंट आ रहा है अपने पास ट्वेंटी कॉमा थर्टी, है ना। ये वाला पॉइंट आ रहा है थर्टी कॉमा जीरो और ये आ रहा है जीरो कॉमा जीरो। तो अब अपन इसको क्या कर सकते हैं, पुट कर सकते हैं। तो जीरो कॉमा फिफ्टी को रखेंगे तो फिफ्टी आएगा, ट्वेंटी कॉमा थर्टी को रखेंगे अगर अपन तो हंड्रेड एंड टेन आएगा, थर्टी कॉमा जीरो को रखेंगे तो हंड्रेड एंड ट्वेंटी आएगा, जीरो जीरो पे तो कुछ नहीं आएगा। तो मैक्सिमम वैल्यू हमारे पास हो जाएगी वन हंड्रेड ट्वेंटी। आसान सवाल था क्योंकि पॉइंट्स उन्होंने खुद ने मार्क करके दे दिए थे। और नेक्स्ट बोला है probability that random variable takes the value two, तो टू आने की प्रोबेबिलिटी पूछी है तो वो टू के हो जाएगी। लेकिन के कैसे निकालेंगे, सारी प्रोबेबिलिटीज का जो सम होता है, समेशन ऑफ ऑल प्रोबेबिलिटीज, ये वन होता है। तो सबको ऐड कर देंगे, यानी point one plus k plus two k plus k plus point one, और इन सब का सम आ जाएगा हमारे पास वन के बराबर। तो फोर के की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी जीरो पॉइंट एट और के बराबर आ जाएगा हमारे पास जीरो पॉइंट टू, जो कि टू बाई टेन होता है। तो टू के हो जाएगा जीरो पॉइंट फोर, जो कि बी ऑप्शन आ जाएगा। तो प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन आई थिंक अपन सभी को आता है। नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन है जिसके अंदर A two one into C one one, A two two into C one two, A two three into C one three, ये अपन से यहाँ पर इसके केस के अंदर पूछा गया है। अब अगर यहाँ पर अपन बात करेंगे ना, तो आपको अगर आप जेई वगैरह की आपने डिटर्मिनेंट की मैट्रिसेस की प्रॉपर्टी पढ़ी है तो आप यहाँ पर पहचान जाएंगे कि सेकंड रो के जो एलिमेंट्स हैं इनको आप फर्स्ट रो के को फैक्टर्स के साथ मल्टीप्लाई कर रहे हो। किसी भी रो के एलिमेंट्स को किसी दूसरी रो के को फैक्टर से मल्टीप्लाई करके ऐड करते हैं तो सम जीरो आता है। इन केस मान लो आप जेई के स्टूडेंट नहीं हो और आपको ये नहीं पता तो फिर आपको निकालना पड़ेगा। जैसे ये आपका A two one, A two two, A two three है। सी वन वन का मतलब होता है को फैक्टर, अगर अपन फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम को हटा दें, सी वन टू मतलब फर्स्ट रो सेकंड कॉलम को हटाकर आने वाला को फैक्टर, और सी वन थ्री मतलब फर्स्ट रो थर्ड कॉलम को हटा के आने वाला को फैक्टर। तो वो अब आपको पूरा निकाल के मल्टीप्लाई करके ऐड करना पड़ेगा। वहां से भी आप देखेंगे तो आपका आंसर जीरो के बराबर आ जाएगा। फिफ्थ वाला जो जेई के स्टूडेंट्स हैं वो केले हैमिल्टोनियन थ्योरम से भी अप्रोच कर सकते हैं, और अभी फिलहाल मैं बोर्ड का सॉल्व कर रहा हूं तो मैं उसकी बात नहीं करूंगा। तो ए दे रखा है वन थ्री थ्री फोर, तो सबसे पहले अपन ए स्क्वायर निकालेंगे। तो ए स्क्वायर में वन थ्री थ्री फोर को आप क्या करोगे, वापस वन थ्री थ्री फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यहाँ से अपने पास वैल्यू आ जाएगी ए स्क्वायर की टेन और फिफ्टीन और फिफ्टीन और यहाँ पर आ जाएगी ट्वेंटी फाइव। माइनस के अंदर के टाइम्स ए है तो ये के से यहाँ पर सारी चीजें मल्टीप्लाई हो जाएगी, और लास्ट में माइनस के अंदर फाइव टाइम्स आइडेंटिटी मैट्रिक्स है और ये सब जीरो के बराबर आएंगे नल मैट्रिक्स। तो टेन माइनस के माइनस फाइव लो ये भी जीरो होगा, फिफ्टीन माइनस थ्री के लो ये भी जीरो होगा, कोई भी एलिमेंट निकाल लोगे वो जीरो आएगा, हर जगह से के की वैल्यू फाइव आएगी। सिंपल था। नेक्स्ट पर आते हैं, सिक्स्थ वाला डिफरेंशियल इक्वेशन का है। तो यहाँ पर हमें दे रखा है ई की पावर में एक्स स्क्वायर वाई और ई की पावर में एक्स स्क्वायर वाई की वैल्यू दे रखी है अपन को, ये I think ई है, थोड़ा सा ब्लर हो गया। तो ई की पावर एक्स स्क्वायर वाई मान लो कोई भी कांस्टेंट दे रखा है, तो अपन यहाँ पे क्या कर लेंगे, उसका डिफरेंशिएशन कर सकते हैं, और डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये एज it is आएगा, और चेन रूल से एक्स स्क्वायर वाई का हो जाएगा two x y plus x square के साथ d y by d x, right side में कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन आ जाएगा जीरो के बराबर। तो ये तो जीरो होगा नहीं ऑफकोर्स, इसको जीरो करेंगे तो d y by d x की वैल्यू आ जाएगी minus two x y upon में एक्स स्क्वायर, एक्स कट कर लेंगे तो यहाँ से d y by d x आ जाएगा। सिंपल था। नेक्स्ट आते हैं सेवेंथ क्वेश्चन पे, कंटिन्यूटी का सवाल है। X लेस देन फोर के लिए x square minus c square है, x greater than equal to four के लिए सी एक्स प्लस ट्वेंटी है। तो इन दोनों की वैल्यू अगर अपन बराबर कर दें फोर पे तो कंटिन्यूस हो जाएगा फोर पे, तो फोर पुट कर देंगे अपन यहाँ पर भी और फोर पुट कर देंगे अपन यहाँ पर भी, तो यहाँ से अपने पास एक क्वाड्रेटिक सिंपल इक्वेशन आ जाएगी। इनफैक्ट ये c plus two का होल स्क्वायर है तो आंसर आ जाएगा यहाँ से हमारे पास minus two. Next definite integration है माइनस वन से वन मॉड एक्स का, तो इसको ब्रेक कर देंगे, माइनस वन से जीरो में एक्स नेगेटिव है तो मॉड एक्स खुलेगा साइन चेंज के साथ, और जीरो से वन के अंदर ये खुलेगा एक्स के साथ। तो अब इसको अलग से कर लेंगे, x square by two limit लगा देंगे, यहाँ भी minus x square by two limits लगाएंगे, दोनों को ऐड कर देंगे तो वहां से हमारा आंसर आ जाएगा। एरिया अंडर द कर्व के मेथड से भी आप इसको सॉल्व कर सकते थे। फिर से डिफरेंशियल इक्वेशन का सवाल आ चुका है और बोल रहा है log of dy by d x बराबर three x plus four y है। तो नंबर ऑफ आर्बिट्री कॉन्स्टेंट्स पूछा है इन द पर्टिकुलर सॉल्यूशन, आपको यहाँ पर फाइंड आउट करना है। पर्टिकुलर सॉल्यूशन के अंदर तो कॉन्स्टेंट्स होते ही नहीं है, क्या पूछ रहे हैं। पहले लॉग हटाते हैं तो dy by D x की जो वैल्यू आएगी ये हमारे पास आ जाएगी ई की पावर में Three x plus four y. तो डिवाइड कर देते हैं, ये ई की पावर फोर वाई उधर डी वाई के नीचे चला जाएगा और डी एक्स को अपन इधर बुला लेते हैं। अब दोनों तरफ अपन को क्या करना है, सॉल्यूशन निकालने के लिए इंटीग्रेट करना है। तो इधर आ जाएगा ई की power minus four by four बराबर ई की power three x by three plus में आ जाएगा सी। अब क्योंकि y zero बराबर जीरो दे रखा है तो आप x को यहाँ पर जीरो रखोगे, y को भी आप जीरो रखोगे तो वहां से आपके पास c की वैल्यू भी आ जाएगी। तो अब इसके अंदर कोई भी यहाँ पर arbitrary constant c a b कुछ है ही नहीं, क्योंकि आप पर्टिकुलर सॉल्यूशन निकाल रहे हो। जनरल सॉल्यूशन के अंदर होते हैं हमारे पास, यहाँ पर नहीं आएंगे। फिर टेंथ में बोला है स्केलर मैट्रिक्स है, तो ये बताओ स्केलर मैट्रिक्स में ये होता है बेटा डायगोनल के अलावा सब कुछ जीरो होता है और डायगोनल पे जो भी होते हैं वो सब बराबर होते हैं। तो ए और डी और फाइव सब बराबर हैं, बी आपका जीरो, सी भी आपका जीरो और ए बराबर फाइव, डी बराबर फाइव, बी और सी बराबर जीरो अपन यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर सकते हैं। नेक्स्ट के अंदर हमें यहाँ पर एक पैटर्न दे रखा है जीपी जैसा, i minus a plus a square minus a cube. पहला थोड़ा सा दिमाग वाला सवाल मिला अभी तक देखने को। तो यहाँ पर अगर आपको ए की बड़ी पावर्स निकालनी होती है तो हम यहाँ पर पैटर्न फाइंड आउट कर सकते हैं। जैसे ये ए है, तो अगर अपन यहाँ पर ए स्क्वायर निकालने की कोशिश करेंगे तो ए स्क्वायर हमारे पास क्या आ जाएगा कि हमने ये ए लिया और ए को हमने खुद से ही क्या कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया। तो जब आप सॉल्व करोगे तो फोर माइनस फोर ये आ जाएगा आपके पास zero, two minus two, minus eight plus eight, minus four plus four. तो बेसिकली एक निल पोटेंट मैट्रिक्स है, क्योंकि ए स्क्वायर नल है तो आगे सारी चीजें क्या हो जाएगी, नल। तो आंसर आपका सिर्फ हो जाएगा आई माइनस ए। आई हमें पता है क्या होता है और ए क्वेश्चन में दिया है क्या होता है, इनको अब अपन यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर लेंगे और वहां से हमारा आंसर आ जाएगा। ट्वेल्थ वाले पर आते हैं, यहाँ पर ए इनवर्स दे रखा है और ए मैट्रिक्स हमें पूछी है, तो ए इनवर्स से ए निकालो या ए से ए इनवर्स निकालो, बात आपकी सेम रहेगी। तो बेसिकली ए इनवर्स का इनवर्स ही होती है ए मैट्रिक्स, जिसको अपन adjoint of A upon determinant A वाले फॉर्मूला से निकालते हैं ना, तो वही ए इनवर्स होती है। तो वही फॉर्मूला इस पे अप्लाई कर दो, ए इनवर्स को कोई मैट्रिक्स एक्स मान लो, उसका इनवर्स खुद ए होगा। तो यहाँ पर अब अपन देखें इसके केस में तो मैट्रिक्स ऐसी है two by seven, one by seven, minus three by seven और टू बाई सेवन। तो अगर आप इसका डिटर्मिनेंट निकालोगे बेटा तो डेल्टा जो डिटर्मिनेंट जो आएगा वो आपके पास सेवन बाई फोर्टी नाइन यानी वन बाई सेवन आएगा। एडजॉइंट निकालने की ट्रिक होती है, डायगनल्स के ये वाले एलिमेंट प्राइमरी डायगनल के इंटरचेंज हो जाते हैं और बाकी दोनों का यहाँ पर साइन जो होता है वो चेंज हो जाता है। और ये जो डिटर्मिनेंट आपके पास आया है आप इससे इसको डिवाइड कर दोगे तो अपॉन में सेवन में सब कुछ कट जाएगा, तो आंसर आएगा two minus one three and two. Thirteen पे आते हैं, इसमें सिर्फ इंटीग्रेटिंग फैक्टर ही हमें यहाँ पर पूछा गया है, तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालना है। हाँ लीनियर बनेगी लेकिन y में नहीं x में, तो x plus two y square इधर है, d x by d y को उधर भेज देते हैं तो ये आ जाएगा y d x by d y, y से डिवाइड कर लेते हैं तो d x by d y बराबर आ जाएगा, यहाँ पर जब अपन भेजेंगे तो two y plus x by y.
तो अब x बाय वाई को अपन एक तरफ ले आते हैं, तो d x by d y minus के अंदर x बाय वाई बराबर टू वाई। तो ये y में लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन है इस बार, मतलब x में है y में नहीं है। तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ जाएगा e की पावर में माइनस का one by y d y. तो ये e की पावर में माइनस एल एन वाई बनेगा, माइनस ऊपर जाएगा और एल एन हट जाएगा, तो y की पावर माइनस वन ये आपका इंटीग्रेटिंग फैक्टर हो जाएगा। फिर यहाँ पर एक लाइन दे रखी है वेक्टर फॉर्म में और ऐसा वेक्टर पूछा है जो लाइन के परपेंडिकुलर है। ये लाइन के डायरेक्शन रेशियोज हैं three i cap minus j cap. आपको बस ऑप्शंस में डॉट प्रोडक्ट लेकर ये चेक करना है कि इनमें से किसका डॉट प्रोडक्ट इस वेक्टर के साथ जीरो आएगा, वो इसके परपेंडिकुलर हो जाएगा। फिफ्टीन फिर से वेक्टर्स का आसान सा क्वेश्चन है, A vector B vector C vector, तीन वेक्टर दे रखे हैं और फिर पूछा है कि ये इनमें से किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, है ना, equilateral triangle, isosceles triangle, obtuse angle triangle या राइट एंगल ट्राइंगल। तो अब हमें अभी यहाँ पर चेक करना पड़ेगा कि ये यहाँ पर कौन से टाइप के ट्राइंगल को इसके केस के अंदर रिप्रेजेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो अगर राइट एंगल ट्राइंगल होगा तो डॉट प्रोडक्ट जीरो हो जाएगा, अगर ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल होगा तो डॉट प्रोडक्ट नेगेटिव होगा, और अगर हर एक के एंगल पे डॉट प्रोडक्ट पॉजिटिव हुआ, तीनों एंगल एक्यूट हुए, तो एक्यूट एंगल ट्राइंगल होता है। तो अगर अपन यहाँ देखें जैसे ए डॉट बी, तो ए डॉट बी आ रहा है two plus three minus five, तो ए डॉट बी ही आपका क्या हो गया जीरो। तो कितना जल्दी आसानी से काम हो गया कि ए और बी वेक्टर्स के बीच में 90 डिग्री बन रहा है, मतलब ये राइट एंगल्ड ट्राइंगल हो जाएगा। सिक्सटीन भी वेक्टर का क्वेश्चन है, बहुत सारे वेक्टर के क्वेश्चन आ गए, इनमें से पूछा इनकी क्या वैल्यू होगी। A vector cross I cap का मॉड का स्क्वायर, फिर A vector cross J cap का स्क्वायर, फिर A vector cross K cap का हमें यहाँ पर मॉड का स्क्वायर लेना है और सबको हमें क्या करना है यहाँ पर ऐड करना है। तो अगर अपन को ये देखना है कि भाई मॉड ए क्रॉस आई कैसा आएगा, तो अपन इसके केस के अंदर ये कर सकते हैं, ए वेक्टर को एक वेक्टर अज्यूम कर लेते हैं ना, तो अपन वेक्टर कैसा मान सकते हैं, मान लो ए वेक्टर है alpha i cap plus beta j cap plus gamma k cap, ऐसा मान सकते हैं। अब ए वेक्टर का अगर अपन क्रॉस लेंगे आई के साथ तो आई क्रॉस आई जीरो हो जाएगा, जे क्रॉस आई होता है माइनस के कैप और के क्रॉस आई होता है जे कैप, तो ये आ गया ए क्रॉस आई। इसके मॉड का अगर अपन स्क्वायर करेंगे तो ये आ जाएगा beta square plus gamma square, तो ये मिल गया हमें beta square plus gamma square. इसी तरह अगर आप ए क्रॉस जी का जे का मॉड का स्क्वायर करोगे तो ये आ जाएगा alpha square plus gamma square और लास्ट में इसका लिए आ जाएगा alpha square plus beta square. तो ये बन जाएगा two times alpha square plus beta square plus gamma square, और ये alpha square plus beta square plus gamma square जो है ये मॉड ए का क्या है अपना होल स्क्वायर। तो आंसर टू टाइम्स ए स्क्वायर हो जाएगा। तो लॉजिकल क्वेश्चन था। सेवनटीन्थ पे आते हैं, ए और बी दे रखा है, ए डॉट बी भी दे रखा है root three. A dot B क्या होता है, ए डॉट बी होता है mod A mod B cos theta, जो कि रूट थ्री के बराबर है। तो मॉड ए वन है, मॉड बी टू है, यहाँ से अगर आप कॉस थीटा लेंगे तो रूट थ्री बाय टू आ जाएगा। अब टू ए वेक्टर और माइनस बी के बीच में एंगल पूछा है, तो टू ए वेक्टर डॉट करेंगे माइनस किसके साथ, बी के साथ, तो ये आ जाएगा हमारे पास किसके बराबर, ये आ जाएगा मॉड ऑफ टू ए मॉड बी और इसके अंदर जो भी कॉस अल्फा हमें वो निकालना है। तो यहाँ से माइनस कॉमन ले लो, ए डॉट बी की वैल्यू यहाँ से उतार लो तो ये रूट थ्री आ जाएगा। नीचे डिवाइड करते हैं टू ए का मॉड, ए का मॉड वन है तो टू ए का टू आ जाएगा और मॉड बी के लिए टू आ जाएगा। तो कॉस अल्फा आ रहा है minus root three by two, minus root three by two cos theta होता है पाई माइनस थर्टी यानी फाइव पाई बाई सिक्स पे। फिर पूछ रहा है k x minus sine x increasing कब होगा, तो डिफ्रेंशिएशन कर लेते हैं, है ना। तो इंक्रीजिंग के लिए इसे पॉजिटिव कर देंगे तो मतलब के कॉस एक्स से हमेशा बड़ा होना चाहिए और कॉस एक्स से हमेशा बड़ा है इसका मतलब कॉस एक्स की मैक्सिमम वैल्यू से भी बड़ा होना चाहिए, मतलब k is greater than one. तो ये हमारे 18 एमसीक्यूज थे और अब दो असर्शन रीजन है। असर्शन में बोल रहा है corner points of bounded feasible region of LPP are shown, maximum value of x plus two y occurs at infinite points. तो बोल रहा है कि ये जो मैक्सिमम वैल्यू अपने पास आएगी ये इनफाइनाइट पॉइंट्स पर आएगी। रीजन यहाँ पे क्या बोल रहा है कि optimal solution of LPP having bounded feasible region must occur at corner points. तो रीजन तो ठीक है कि भाई कॉर्नर पॉइंट्स पर ही वैल्यू आती है मैक्सिमम। तो अब यहाँ पर जैसे पॉइंट्स देखें तो ये सिक्सटी कॉमा जीरो है, सिक्सटी कॉमा जीरो इसमें रख देंगे सिक्सटी आएगा, वन ट्वेंटी कॉमा जीरो इसमें रख देंगे तो क्या आ जाएगा, वन ट्वेंटी के बराबर आ जाएगा। और फोर्टी कॉमा ट्वेंटी अगर इसमें रख दें तो फोर्टी कॉमा ट्वेंटी रखने पर ये एट्टी आएगा और सिक्सटी कॉमा थर्टी रखने पर हमारे पास वन ट्वेंटी आएगा। तो अब शानदार बात ये हुई है बेटा कि सिक्सटी कॉमा थर्टी पे भी वन ट्वेंटी आ रहा है और वन ट्वेंटी कॉमा जीरो पे भी वन ट्वेंटी आ रहा है। तो इसका मतलब इसके बीच पे इस लाइन पे अगर अपन कोई भी पॉइंट लेंगे तो सब हर एक पर जो भी वैल्यू आएगी अपने पास वो किसके बराबर आ जाएगी, इस केस के अंदर वो वैल्यू आ जाएगी हमारे पास वन हंड्रेड ट्वेंटी के बराबर। तो इसका मतलब ये बात सही है, इस पूरे लाइन सेगमेंट पे कोई भी पॉइंट लोगे इनफाइनाइट पॉइंट्स हर एक पे मैक्सिमम वैल्यू वन हंड्रेड ट्वेंटी आ जाएगी। ट्वेंटी क्वेश्चन देखते हैं, x plus y prime number बोल रहा है जहां x और y natural number है, तो बोल रहा है ये रिफ्लेक्सिव रिलेशन नहीं होगा। फिर ये समझा रहा है रीजन ये है कि two n is composite number for all natural number. तो रीजन तो गलत हो गया बेटा, अगर मैं n को वन ले लूं तो टू इंटू वन हो जाएगा टू, तो ये कॉम्पोजिट नहीं है, ये प्राइम नंबर है, तो ऑल नेचुरल नंबर के लिए ये कॉम्पोजिट नहीं होगा, ये गलत है। असर्शन सही है क्योंकि अगर रिफ्लेक्सिव होता तो हर एक x comma x इस रिलेशन को सेटिस्फाई करता है कि x plus x will be a prime number, लेकिन मान लो इसमें आपने x को जैसे टू ले लिया तो ये फोर आ जाएगा जो कि प्राइम नहीं है। तो असर्शन सही है लेकिन रीजन इसका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। डिस्प्रूव करने के लिए हमेशा गलत नहीं होना चाहिए, कहीं भी एक जगह गलत हो गया तो फिर वो रॉन्ग ही होता है। टू मार्क्स वाले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। पहले मैं बोला है volume is increasing at six centimetre cube per second, how fast is surface area increasing when length is eight centimetre. तो क्यूब का वॉल्यूम हमारे पास होता है साइड क्यूब, है ना। अब अगर अपन dv by D T कर दें जो कि हमें दे रखा है सिक्स, तो ये आ जाएगा three times S square D S by D T. तो यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू आ गई कि भाई हमारा जो D S by D T आ रहा है, rate of change of side, ये टू टाइम्स साइड स्क्वायर है। अब सरफेस एरिया की अगर अपन बात करें, how fast is surface area increasing, तो सरफेस एरिया होता है सिक्स टाइम्स साइड स्क्वायर, इसका डिफरेंशिएशन आ जाएगा twelve into S into D S by D T. D S by D T की ये वैल्यू रख देते हैं बेटा, तो ये बन जाएगा twelve S into two by S square. एक एस कट जाएगा, एक एस जो बचा है उसमें अब एट सेंटीमीटर रख देंगे, तो twelve into two upon eight, twenty four by eight, answer आ जाएगा थ्री सेंटीमीटर पर सेकेंड। यूनिट्स भी लिख के आना। अच्छा, यहाँ पर और का ऑप्शन है, टेन इनवर्स, इसको सिंप्लीफाई कर दो या इसको सिंप्लीफाई कर दो, तो I think आप में से मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स ने यही किया होगा, है ना, बट आप इसको भी सिंप्लीफाई करते थे, आपके ऊपर ऐसा कोई खास फर्क नहीं पड़ता, आप किसी को भी करो। तो इसको सिंप्लीफाई करने के लिए मैं क्या करूंगा, ऊपर वाले को कॉस थीटा को लिख दूंगा साइन नाइन्टी माइनस थीटा और नीचे वाले को लिख दूंगा वन माइनस कॉस नाइन्टी माइनस थीटा। अब ऐसा क्यों किया, ताकि ऊपर जो साइन थीटा बना है अब अपना, इसको अपन हाफ एंगल से लिख सकते हैं two sine pi by four minus x by two, cos के अंदर भी हमारे पास आ जाएगा pi by four minus x by two. नीचे वन माइनस कॉस थीटा को आप लिख सकते हो two sine square theta by two. तो टू कट होगा, एक साइन भी कट होगा, कॉस बाय साइन बनेगा हमारे पास cot of pi by four minus x by two. इसको नाइन्टी में से अगर सब्ट्रैक्ट कर लेंगे पाई बाई टू में से, तो इस कॉट को अपन टेन के अंदर भी क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं। और क्योंकि इन्होंने x दिया है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, तो x का आधा करोगे तो माइनस पाई बाई फोर से पाई बाई फोर आएगा। इसमें आप अगर पाई बाई फोर ऐड भी कर दोगे तो ये जीरो से पाई बाई टू जाएगा। जीरो से पाई बाई टू में tan inverse tan directly open हो जाता है, तो answer pi by four plus x by two आ जाएगा। दूसरे केस के अंदर स्टेटमेंट जरूर आपको लिखने पड़ेंगे। टेन थीटा वन होता है पाई बाई फोर पे, कॉस थीटा माइनस हाफ जीरो से पाई के बीच में होगा, पाई माइनस सिक्सटी यानी one twenty degree two pi by three पे, और sine theta one by root two का नेगेटिव होगा माइनस पाई बाई फोर पे, तो यहाँ से भी आंसर आ जाएगा। तो ये सिंपल टू मार्क्स का क्वेश्चन था। ट्वेंटी थ्री में बोल रहा है शो करो कि ये इंक्रीजिंग फंक्शन है, तो इसका डिफरेंशिएशन पॉजिटिव शो करना पड़ेगा। एफ डैश एक्स निकालेंगे, you by we rule से इसका डिफरेंशिएशन करो, तो four sine x upon two plus cos x है, तो ये आ जाएगा फोर कॉस एक्स इंटू में आपके पास आ जाएगा डिनोमिनेटर माइनस डिनोमिनेटर का डिफरेंशिएशन इंटू न्यूमरेटर, और नीचे आपके पास आ जाएगा टू प्लस कॉस एक्स का होल स्क्वायर और माइनस में एक्स का डिफरेंशिएशन होता है वन। तो ऊपर आपके पास eight cos x plus four cos square x plus four sine square x, तो ऊपर आपके पास कुछ इस तरह से बन रहा है, और नीचे आपके पास जो आ रहा है वो आ रहा है टू प्लस कॉस एक्स का होल स्क्वायर, है ना। तो ये कुछ ऐसा आपके पास इसके केस के अंदर आ जाएगा, और माइनस में आपके पास जो वैल्यू आ रही है वन आ रही है, ये आपको यहाँ पर पॉजिटिव प्रूव करने की जरूरत है। आप यहाँ पर एलसीएम लेके सब्ट्रैक्ट कर लोगे ऊपर ले जाकर, तो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, तो फोर कट जाएगा, है ना, फोर कॉस एक्स एक जरूर जाएगा, और माइनस के अंदर एक हाँ cos square x I think ये एक और आ जाएगा।
फैक्टर लेने पर ऊपर cos x four minus cos x आएगा और नीचे टू प्लस कॉस एक्स का होल स्क्वायर। तो अब क्योंकि cos x फर्स्ट क्वाड्रेंट में पॉजिटिव होता है जीरो से वन के बीच में, तो four minus cos x positive है, कॉस एक्स भी greater than equal to zero है और डिनोमिनेटर होल स्क्वायर भी greater than equal to zero है, तो ये इंक्रीजिंग फंक्शन आ जाएगा। नेक्स्ट के अंदर या तो आपको ये प्रूव करना था या ये प्रूव करना था, तो कॉस क्यूब के अंदर सेक स्क्वायर टू टी था, या तो उसको आपको dy by D T करना था, तो वहाँ आप चेन रूल लगाते या नीचे वाला कर सकते थे, आपके ऊपर है दोनों में से कुछ भी। तो x की पावर y अगर मान लो नीचे वाला किया है तो वेरिएबल की पावर वेरिएबल से डिफरेंशिएशन करेंगे इसका, तो पहले अपन ले लेंगे लॉग, तो एल एन यू आ जाएगा y एल एन एक्स। अब डिफरेंशिएशन लेंगे तो one by u d u by d x, ये हमारे पास आ जाएगा d y by d x into L N x, product rule लगा रहे हैं अपन, प्लस वाई बाई एक्स। फिर यू से उधर मल्टीप्लाई कर देंगे तो u था हमारा x की पावर y, तो ये हो गया x की पावर y, है ना। इधर हमारे पास क्या आ गया d y by d x L N x plus y by x. तो ये लेफ्ट हैंड साइड है। राइट हैंड साइड में भी इसका अपन चेन रूल से करेंगे तो ई वाला पार्ट एज इट इज आएगा, फिर वन माइनस डी वाई और अपॉन में आ जाएगा डी एक्स, कुछ ऐसा। अब क्योंकि x की पावर y बराबर e की power x minus y question में दिया है तो ये कट जाएगा, तो अब आपके पास फाइनल एक्सप्रेशन बचेगा dy by d x L N of x plus y by x ऐसा, और साथ में इसकी जो वैल्यू अपने पास आएगी राइट हैंड साइड में ये one minus d y by d x इसके यहाँ पर बराबर हो जाएगी। तो अब अपन इसको सॉल्व कर सकते हैं। फिर से अगर y आएगा तो आपको एलिमिनेट करना पड़ेगा क्योंकि आंसर y के फॉर्म में नहीं है, तो आपको अगर y आता है तो y हटाना पड़ेगा। Y हटाने के लिए अगर आप log लेंगे दोनों तरफ तो y ln x की वैल्यू x माइनस वाई आ जाएगी, तो यहाँ से y की वैल्यू आ जाएगी x upon one plus L N x. तो y की वैल्यू यहाँ पे रख देंगे और फिर dy by D x अपन निकाल सकते हैं। ये नहीं करना चाहें तो फिर चेन रूल से आपको ए पार्ट का डिफरेंशिएशन करना पड़ेगा। ट्वेंटी फिफ्थ पे आते हैं, इसमें माइनस ए से a cos x L N one plus x upon one minus x का डिफरेंशिएशन पूछा है। अब आप डायरेक्टली बोल सकते हो ये ऑड फंक्शन है, इसका डिफरेंशिएशन जीरो आएगा। क्यों? क्योंकि कॉस में माइनस एक्स रखेंगे तो ये कॉस एक्स हो जाएगा, लेकिन लॉग के अंदर अगर आप वन माइनस यहाँ पे एक्स की जगह इधर और इधर माइनस एक्स रख देंगे तो ये लॉग उल्टा हो गया है ना। तो लॉग में टू जो होता है उसको आप माइनस का लॉग हाफ भी लिख सकते हो। तो बेसिकली ये पावर अगर आप इसका रेसिप्रोकल ले लें तो ये इसमें कन्वर्ट हो जाएगा। तो आप इसका रेसिप्रोकल लेंगे तो पावर माइनस वन आएगी जिसको बाहर आना पड़ेगा, तो ये minus cos x L N one plus x one minus x आ जाएगा। अगर अपन इसमें एक्स की जगह माइनस एक्स रखते हैं और ऑड फंक्शन का माइनस ए से ए इंटीग्रेशन किसके बराबर आएगा, जीरो के बराबर आ जाएगा। तो सिंपल थे इस सेक्शन में। सेक्शन सी पे आते हैं, छह क्वेश्चन है तीन मार्क्स के। तो ये फिर से वेरिएबल की पावर वेरिएबल का डिफरेंशिएशन करना है। तो आप पहले इसको एग्जाम में लिखोगे कि भाई ये u है, ये आपका v है, ये तो चलो कांस्टेंट है, इसका डिफरेंशिएशन जीरो जाएगा। तो पहले x की पावर y को u लेंगे, फिर अपन इसका क्या कर लेंगे, लॉग ले लेंगे, फिर अपन इसका डिफरेंशिएशन करेंगे y by x plus L N x d y by d x और राइट साइड में आएगा one by u d u by d x. इसी तरह y की पावर x का भी करेंगे, इसको आपने v माना है तो लॉग लेंगे तो ये आ जाएगा x l n y l n v के बराबर। इसका भी आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, पहले डिफ्रेंशिएशन करना पड़ेगा और ये बराबर हो जाएगा one by v d v by d x के। तो अब अगर यहाँ पे अपन इसका डिफ्रेंशिएशन करें, मतलब d u by d x plus d v by d x बराबर जीरो करना पड़ेगा, तो d u by d x हमारे पास है u into y by x plus l n x d y by d x, और दूसरा जो d v by d x आ रहा है अपने पास वो आ जाएगा हमारे पास हाँ, v और इंटू में एल एन वाई और प्लस में आ जाएगा x by y d y by d x. अब आप ब्रैकेट एक्सपेंड करके d y by d x common लेंगे और उसकी वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। 27 में फिर से ऑप्शन है, ए ऑप्शन में डिफरेंशियल इक्वेशन का पर्टिकुलर सॉल्यूशन निकालना है और बी वाले के अंदर भी पूछा है, तो दोनों को में से कोई भी कर सकते हैं। जैसे मान लो अगर ये अटेम्प्ट करना है तो आप x से डिवाइड कर दो तो e की power y by x plus y by x आ जाएगा और इधर x से डिवाइड करोगे तो x बाई एक्स वन आ जाएगा और dx से भी डिवाइड कर दो तो dy by D x आ जाएगा। अब सॉल्व करने के लिए मैं हिंट बता सकता हूँ, क्योंकि y बाई एक्स दिख रहा है तो y बाई एक्स को v ले लेंगे, यानी y बराबर vx, तो लेफ्ट साइड में e की पावर v प्लस v और dy by D x यहाँ से आ जाएगा v plus x dv by d x के बराबर, ये v चला जाएगा तो dx बाई x आ जाएगा dv अपॉन e की पावर v के बराबर। इसका इंटीग्रेशन कर लेंगे तो ln x plus c e की power minus v minus sign के साथ जो आएगा, जिसमें v को वापस आप रिप्लेस कर सकते हो, ये आ जाएगा। अब आप y और x को यहाँ पर वन वन पुट कर सकते हैं तो वहां से आपका c आ जाएगा। ये पर्टिकुलर सोल्यूशन हो गया। ये वाला और आसान है, dy बाई y है, है ना, और यहाँ पर आ जाएगा cot two x d x का इंटीग्रेशन, है ना। तो cot x का जो इंटीग्रेशन होता है हमें पता है ln sin x होता है, तो ये आ जाएगा ln sin two x upon two plus c और इधर ln y आ जाएगा। अब आप x की जगह पाई बाय फोर और y की जगह टू रखेंगे और वहां से आप c की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं। तो सिंपल थे डिफरेंशियल इक्वेशन के और वाले दोनों पार्ट। ट्वेंटी एट पर आएंगे, वहां पर आपको पार्शियल फ्रैक्शन लगाना पड़ेगा। तो two x plus three linear है, नीचे एक्स स्क्वायर अपॉन में एक्स प्लस थ्री है, तो आप इसको ब्रेक करके लिखोगे a by x, b by x plus three और सी बाय एक्स स्क्वायर, इसकी वैल्यू बराबर होनी चाहिए two x plus three upon x square into x plus three के। तो अपन यहाँ थोड़ा एलसीएम लेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा a x x plus three plus b into x square और प्लस में c into x plus three, ये राइट साइड के न्यूमरेटर के बराबर लेफ्ट साइड का न्यूमरेटर एलसीएम लेने के बाद। अब जैसे मान लो आपने इसमें x को जीरो रख दिया तो यहाँ से आपके पास c की वैल्यू आ जाएगी। इसी तरह मान लो आपने x को माइनस थ्री रख दिया तो वहां से आपके पास इसके केस में बी की वैल्यू आ जाएगी और मान लो एक आपने एक्स को वन रख दिया तो वहाँ से आपके पास क्योंकि सी आ चुका है और क्योंकि बी आ चुका है तो अब आपके पास ए बी सी तीनों आ जाएँगे। फिर ए बाय एक्स का इंटीग्रेशन होगा ए एल एन एक्स, इसका integration b l n x plus three mod के अंदर और इसका integration minus c by x plus एक डी लगा देंगे इंटीग्रेशन कांस्टेंट और ए बी सी हम यहाँ से पुट कर देंगे। तो सिंपल था ये भी। ट्वेंटी नाइन्थ में प्रोबेबिलिटी के दो ऑप्शन है ए और बी। ए में बोला एक कार्ड निकाला है 52 कार्ड्स में से, है ना, और वो मतलब घूम चुका है basically. From the remaining cards a card is drawn and is found to be a king. तो प्रोबेबिलिटी बताओ कि घुमा हुआ कार्ड भी किंग है। तो ये बेस थ्योरम का क्वेश्चन है। तो दो केसेस हो सकते हैं कि घुमा हुआ कार्ड, लॉस्ट कार्ड या तो किंग होगा या नहीं होगा। चार किंग होते हैं तो लॉस्ट कार्ड किंग होगा, इसकी प्रोबेबिलिटी यहाँ पर है one by thirty, four by fifty two. Lost card king नहीं है, इसकी प्रोबेबिलिटी हो जाएगी ट्वेल्व बाई थर्टीन। तो अगर लॉस्ट कार्ड किंग है तो अब आपके पास 48 कार्ड्स नॉर्मल हैं और तीन कार्ड किंग के हैं, तो अब अगर आप एक किंग निकाल रहे हो तो 51 बाई थ्री होगी इसकी प्रोबेबिलिटी जो रैंडमली निकाला है। यहाँ पे अभी भी चारों किंग बाकी हैं तो फोर बाई फिफ्टी वन। तो टोटल प्रोबेबिलिटी से एक कार्ड घूमने के बाद किंग आने की क्या प्रोबेबिलिटी है कि घुमा हुआ कार्ड किंग है इंटू किंग आने की प्रोबेबिलिटी प्लस घुमा हुआ कार्ड किंग नहीं है इंटू किंग आने की प्रोबेबिलिटी। अब क्योंकि ये गिवन है कि किंग आया है और प्रोबेबिलिटी बतानी है कि लॉस्ट कार्ड इज किंग, तो ये वाला हिस्सा हमारे पास ऊपर आ जाएगा। हाँ, बोर्ड में आपको इसको सॉल्व करने के लिए स्टेप्स लिख के आना पड़ेगा, तो यहाँ से अपने पास आंसर इसका आ जाएगा। I think two by fifty one या ऐसा कुछ आ रहा है। बी वाले में बोल रहा है एक बायस डाई है, है ना, और इवन नंबर आने की probability is to show an even number as an odd number. Bias die is twice as likely to show an even number as an odd number, मतलब इवन वाले की प्रोबेबिलिटी टू एक्स है और ऑड वाले की एक्स है। यहाँ से एक्स वन बाई थ्री आ जाएगा, तो इवन आने की जो प्रोबेबिलिटी है ये टू बाई थ्री है और ऑड आने की वन बाई थ्री। अब बोल रहा है such a die is thrown twice find the probability distribution of number of sixes. तो सिक्स आने के लिए बोल रहा है कि क्या प्रोबेबिलिटी होगी अगर दो बार हमने इसे थ्रो किया है। तो मान लो यहाँ पर रैंडम वेरिएबल शो कर रहा है कि भाई कितनी बार सिक्स आया है, तो सिक्स जीरो बार आ सकता है या वन बार आ सकता है या टू बार आ सकता है, है ना। और नीचे जो आएगी उसकी क्या आ जाएगी प्रोबेबिलिटी। तो अब जीरो बार सिक्स कैसे आएगा, है ना। अब सिक्स एक इवन नंबर है, तीन इवन नंबर होते हैं टू फोर सिक्स, तीनों में बराबर बराबर बांट देंगे तो two by nine, two by nine, two by nine, ये प्रोबेबिलिटी हो गई किसके आने की, टू फोर और सिक्स की। और one by nine, one by nine, one by nine, ये प्रोबेबिलिटी हो गई वन थ्री फाइव आने की। तो सिक्स आने की टू बाई नाइन है, तो सिक्स नहीं आने की जो प्रोबेबिलिटी हो जाएगी ये हो जाएगी हमारे पास सेवन बाई नाइन के बराबर। तो पहले वाले केस में एक भी सिक्स नहीं आ रहा तो ये हो जाएगा seven by nine into seven by nine यानी forty nine by eighty one. Last वाले केस में दोनों सिक्स हैं तो two by nine into two by nine ये आ जाएगा फोर बाई एटी वन। अब वन में से सब्ट्रैक्ट कर दो दोनों को तो भी आ जाएगा, या ऐसा सोच सकते हो कि पहले वाले पर सिक्स आए नहीं आए, दूसरे वाले पे सिक्स आए, या फिर पहले वाले पे सिक्स आए, दूसरे वाले पे नहीं आए, तो एक सिक्स हो सकता है। तो इस तरह से आप टेबल बनाएंगे zero six one six two six तीनों के लिए। थर्टी वाले में आपको ग्राफिकली प्लॉट करना ही पड़ेगा, तो मैं एक ब्रीफ आइडिया दे देता हूँ। X plus three y maximise करना है। सबसे पहले ये लाइन प्लॉट करेंगे अपन यहाँ पे, तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाएगा, x प्लस टू वाई जो आ रहा है वो किसके बराबर है, x plus two y is less than equal to two hundred. तो अपन यहाँ पर इसको प्लॉट करने की कोशिश करते हैं, तो ये कट करेगा x बराबर टू हंड्रेड पे और y बराबर हंड्रेड पे। लेस देन इक्वल टू बोला है तो ओरिजिन के साइड यानी इस लाइन के नीचे वाला हिस्सा आएगा, नीचे वाला ऐसा वाला हिस्सा आएगा। फिर x plus y less than equal to one fifty है, तो ये भी एक लाइन होगी जो जीरो कॉमा वन फिफ्टी और वन फिफ्टी कॉमा जीरो से जाएगी इस तरह से। इसमें भी लेस देन इक्वल टू दे रखा है तो ये भी ओरिजिन के साइड वाला हिस्सा होगा। Y जो है वो 75 या 75 से क्या है, बड़ा है, और x y दोनों पॉजिटिव है, तो 75 या 75 से बड़ा है तो इस ये y बराबर 75 वाली लाइन के ऊपर आएगा। तो ये वाला जो हिस्सा है ये आपका शेडेड वाला रीजन हो जाएगा। और अब इसके जो कॉर्नर पॉइंट्स आ रहे हैं अपने पास, ये कॉर्नर पॉइंट्स हमें देखने की जरूरत है। तो y बराबर 75 से ये आएगा जीरो कॉमा सेवेंटी फाइव, फिर ये 100 वाले की वजह से आएगा जीरो कॉमा हंड्रेड। बाकी दोनों पॉइंट निकाल सकते हैं अपन, है ना। तो अगर अपन इन दोनों को सॉल्व कर लें तो y की वैल्यू आ रही है अपने पास, सब्ट्रैक्ट करने पे y 50 आ रहा है। अच्छा, तो y बराबर 75 इसके भी ऊपर होगा। ओके, तो डायग्राम इनकरेक्ट है मेरा, एक बार वापस बनाना पड़ेगा। तो पॉइंट साथ साथ ही प्लॉट करते हैं। तो ये x प्लस टू वाई बराबर टू हंड्रेड था, तो इसके लिए ये आएगा जीरो कॉमा हंड्रेड, है ना, और दूसरा वाला हमारे पास आएगा टू हंड्रेड कॉमा जीरो। फिर x प्लस वाई बराबर अगर अपन वन फिफ्टी लेते हैं तो x प्लस वाई बराबर वन फिफ्टी ऐसा आएगा जीरो कॉमा वन फिफ्टी और ये आएगा वन फिफ्टी कॉमा जीरो। इन दोनों को अगर सॉल्व कर लेंगे तो y fifty और x hundred, तो ये वाला जो पॉइंट आ रहा है आपके पास, ये वाला आ रहा है x बराबर हंड्रेड y बराबर फिफ्टी का, इन दोनों लाइंस के नीचे। तो जो सेवेंटी फाइव वाली लाइन आपके पास जाएगी वो कुछ इस तरह से जाएगी, ऐसे कट करते हुए। तो दोनों लाइंस के नीचे होना चाहिए और सेवेंटी फाइव वाले के ऊपर होना चाहिए, तो वो वाला हिस्सा अपन ले लेंगे, है ना। तो ये ऐसा समझ लेना कि ये एक लाइन थी, है ना, ये भी एक और लाइन थी, और यहाँ से हमारा y बराबर सेवेंटी फाइव कुछ ऐसे चला गया था, है ना। तो इस लाइन के ऊपर और इन दोनों के नीचे वाला जो पोर्शन है वही वाला पोर्शन हमें यहाँ पे लेने की, अच्छा y 75 से छोटा है, सॉरी मैं ग्रेटर देन लेके चल रहा हूँ, तो इस लाइन के नीचे वाला ये वाला पोर्शन आ जाएगा कुछ इस तरह से। तो आपको ये वाले सारे पॉइंट निकालने पड़ेंगे जो जो भी आ रहे हैं यहाँ पर, जहाँ पर भी आपकी लाइन कट कर रही है ना, तो ये सारे पॉइंट आप निकाल सकते हैं। और फिर जैसे आप देखेंगे एक ये वाला पॉइंट आएगा, एक इधर आएगा, इधर आएगा, इधर आएगा और इधर आएगा। तो ये वाला भी अपन ने निकाला था, ये आया था हमारे पास फिफ्टी कॉमा, हाँ सॉरी हंड्रेड कॉमा फिफ्टी के बराबर। एक आएगा हमारे पास यहाँ पर जो हमने निकाला था वन फिफ्टी कॉमा ज़ीरो, फिर एक हमारे पास था ओरिजिन ज़ीरो ज़ीरो, y बराबर सेवेंटी फाइव अगर हमने यहाँ पे रखा था तो y बराबर सेवेंटी फाइव जब हमने सॉल्व करा था तो y seventy five x seventy five और y seventy five x fifty भी एक आया था, तो ये फिफ्टी कॉमा सेवेंटी फाइव हो जाएगा और ये ज़ीरो कॉमा सेवेंटी फाइव। अब इन सबको आप x प्लस थ्री वाई के अंदर क्या करोगे, बारी बारी उठा के पुट करोगे तो वहाँ से आपको मैक्सिमम वैल्यू किसी एक पॉइंट पे मिल जाएगी। तो मेरे पास ग्राफ नहीं इसलिए थोड़ी डिफिकल्टी हुई, वहाँ आई थिंक आपने ग्राफ पेपर में या स्केल से प्लॉट किया होगा तो दिक्कत नहीं आई होगी। फिर आपके पास यहाँ पे इंटीग्रेशन वाला ये पार्ट है, तो दोनों में से कोई भी अटेम्प्ट कर सकते हो जो भी आपकी इच्छा हो। जैसे ये वाला थोड़ा आसान है, तो ज़ीरो आई जो इंटीग्रल है आपका ये बराबर है ज़ीरो से लेकर के ऊपर जा रहा है pi by four x into d x और नीचे आ रहा है हमारे पास one plus cos two x plus sine two x. तो जिसको अपन किंग प्रॉपर्टी बोलते हैं जेई के अंदर, वो अप्लाई कर सकते हैं कि भाई ज़ीरो से ए अगर इंटीग्रल है तो अपन x को a माइनस एक्स से रिप्लेस कर सकते हैं, यानी कि इधर pi by four minus x आ जाएगा। Cos टू एक्स के अंदर अगर आप x की जगह pi by four minus x लिखोगे तो ये pi by two minus two x ये साइन में बदल जाएगा, और यहाँ पर अगर आप pi by four minus x रखोगे तो ये कॉस में बदल जाएगा। अब आपको इन दोनों को सिंपली क्या करना है, ऐड, तो टू आई आएगा, है ना, एक्स एक्स कट जाएगा, पाई बाय फोर बाहर आ जाएगा, डी एक्स ज़ीरो से पाई बाय फोर और नीचे आपके पास आ जाएगा one plus sine two x और प्लस में आ जाएगा कॉस टू एक्स। अलग अलग तरीके हो सकते हैं, जैसे मैं one plus cos two x को टू कॉस स्क्वायर एक्स लिख दूंगा और साइन टू एक्स को two sine x cos x लिख दूंगा। अब ऊपर नीचे अपन यहाँ पे डिवाइड कर सकते हैं ना, किससे डिवाइड कर सकते हैं, ऊपर नीचे अपन कॉस स्क्वायर एक्स से डिवाइड कर सकते हैं, तो टू आई आ जाएगा पाई बाय फोर, है ना, एक टू नीचे और पड़ा था वो कॉमन ले लिए, जीरो से पाई बाय फोर और कॉस स्क्वायर एक्स से डिवाइड करोगे तो sec square x d x और नीचे आ जाएगा टेन एक्स प्लस वन। अब टेन एक्स प्लस वन को या टेन एक्स को टी ले लोगे तो ऊपर डी टी आ जाएगा। और इसमें मैं हिंट दे देता हूँ, तो जैसे वन प्लस एक्स स्क्वायर की पावर आपके पास थ्री बाई टू आ रही है और साथ में आपके पास एक्स अपॉन रूट में वन प्लस एक्स स्क्वायर है, तो आप यहाँ तो यहाँ पर भी आप एक्स को टेन थीटा रख सकते हो, है ना, और फिर आप इंटीग्रेशन करने की कोशिश कर सकते हो, या फिर आप आईलेट रूल के हिसाब से सोच सकते हो कि आईलेट रूल का क्या मतलब है कि जैसे मान लो अगर आप इसको देखोगे तो आई थिंक ये वाला जो पार्ट यहाँ पर बन रहा है ये इसका डिफ्रेंशिएशन ही हो जाएगा। अगर अपन x अपॉन रूट में वन प्लस एक्स स्क्वायर का अगर डिफ्रेंशिएशन की बात करेंगे तो वहां से आप देखोगे ये इसका अगर ये एफ एक्स है तो ये एफ डैश एक्स आ जाएगा ऐसा। तो ये बेसिकली इसी वाले का डिफ्रेंशिएशन है, e की power x into f x plus f dash x. तो अब अपन इसको जैसे सॉल्व करेंगे और बाय पार्ट लगाएंगे तो बाय वाला बाय पार्ट वाला जो पार्ट होगा वो कट जाएगा, आंसर बस e की power x into f x आके रह जाएगा। हाँ, बस आपको बोर्ड में बोर्ड के तरीके से लिखना पड़ेगा, मैं थोड़ी सी बार बार जेई ओरिएंटेड अप्रोच यूज कर लेता हूँ। नेक्स्ट 22 पे आएंगे तो इसमें बोर्ड वाले तरीके से one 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 two prove करो। बोर्ड वाला तरीका मतलब पहले आप मानोगे f of x one बराबर एफ ऑफ एक्स टू। फिर आप यहाँ पर लिखोगे x one minus three upon x one minus five बराबर x two minus three upon x two minus five. फिर आप यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे और फिर आप देखोगे कि अल्टीमेटली एक्स वन बराबर एक्स टू ही आएगा, तो वन वन हो जाएगा। ऑन टू के लिए जो रेंज है वो all real numbers except one आनी चाहिए, तो आप इक्वल टू वाई करोगे, फिर एक्स को वाई के टर्म्स में निकाल कर दोबारा पुट कर दोगे। बोर्ड का तरीका आपने पढ़ा है। रिलेशंस वाला भी इंटरेस्टिंग दिख रहा है, यहाँ पे बोल रहा है कि रिफ्लेक्सिव सिमेट्रिक ट्रांजिटिव होगा क्या, है ना। आ, तो चेक करना है। तो जैसे अगर अपन रिफ्लेक्सिव चेक कर रहे हैं तो ए कॉमा ए रखेंगे तो a minus a plus root two, ये रूट टू आ जाएगा जो कि इरेशनल है, तो रिफ्लेक्सिव ये होगा हमेशा। अच्छा, सिमेट्रिक होगा या नहीं होगा हमेशा, क्यों नहीं होगा या क्यों होगा? जैसे मान लो ए बराबर अपन ने ले रखा है रूट टू, है ना, और बी बराबर अपन ने ले रखा है यहाँ पे वन, तो root two minus one plus root two ये इरेशनल है। पर अगर मैं वन कॉमा रूट टू ले लूँ तो one minus root two plus root two ये रैशनल हो जाएगा, तो इसका मतलब सिमेट्रिक ये नहीं होगा। ट्रांजिटिव में क्या करते हैं, पहले मानेंगे ए और बी रिलेटेड है, मतलब ये इरेशनल है, फिर मानेंगे बी और सी भी रिलेटेड है, यानी ये भी इरेशनल है, और फिर चेक करना होता है कि ये वाला पार्ट रैशनल है या ये वाला पार्ट आपका इरेशनल है। तो इसमें भी ज़रूरी नहीं है, जैसे एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे ए को माइनस रूट टू ले लो, है ना, और बी को अपन क्या ले सकते हैं, बी को ले सकते हैं, बी को क्या ले सकते हैं अपन, मतलब मैं बेसिकली काउंटर एग्जांपल से डिस्प्रूव कर सकता हूँ कि कोई भी अगर अपन ने ऐसा एग्जांपल सोच लिया जहां पर ये बात सही नहीं है तो गड़बड़ हो जाएगी। तो ऐसा करते हैं, ए को ले लेते हैं रूट टू का माइनस रूट टू का आधा, और बी को ले लेते हैं अपन जीरो। इसी तरह यहाँ पे बी जीरो है और सी को ले लेते हैं रूट टू का आधा, तो ऊपर वाले दोनों रिलेशन सेटिस्फाई होंगे, पर माइनस रूट टू का आधा और इधर भी रूट टू का आधा लेंगे तो अब ये वाला कैंसिल होके जीरो बन जाएगा, तो ये रैशनल हो गया। तो सिमेट्रिक ट्रांजिटिव नहीं है बट रिफ्लेक्सिव होगा। फिर 33 वाले के अंदर भी आपके पास ऑप्शंस हैं, बोल रहे हैं find the distance between the line and another line parallel to it passing through this point, या फिर ये बोल रखा है कि अगर ये दोनों लाइन परपेंडिकुलर है जहां से के आ जाएगा तो के निकाल लो, and hence write the vector equation of line perpendicular to these two lines and passing through this. तो दोनों में से कोई भी कर सकते हो। अगर आपको डिस्टेंस चाहिए तो आप पहले तो यहाँ टू से डिवाइड करोगे ऊपर नीचे, तो आपके पास ये वाली लाइन बच जाएगी, और यहाँ भी माइनस वन से ऊपर नीचे डिवाइड करोगे तो ये पहली वाली आपकी लाइन आ गई। अब आपको ऐसी लाइन लिखनी है जो इससे पास हो रही है और ऊपर वाली लाइन के पैरेलल है, तो x minus x one, direction ratios जो होंगे आपके पास वो सेम ही होंगे जो आपके पास डायरेक्शन रेशियो ऊपर वाले थे। तो यानी इन दोनों लाइंस के बीच में आपसे डिस्टेंस के बारे में पूछा गया है। पैरेलल लाइंस है, पैरेलल लाइंस के बीच के डिस्टेंस का डायरेक्ट फॉर्मूला भी होता है। अब में है या नहीं, या आपके टीचर ने आपको क्या बताया था वो वाला आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। तो A one minus A two cross B vector upon mod में बी वेक्टर, इस होल के मॉड से अपन ये करेंगे तो पैरेलल लाइन के बीच का डिस्टेंस आ जाएगा। टू टू वन जो है ये वाला जो होगा ये आपका बी वेक्टर हो जाएगा। फिर जीरो थ्री वन ये ए वन वेक्टर है और फोर जीरो माइनस फाइव ये आपका ए टू वेक्टर है। तो आप इसमें रख के सॉल्व कर सकते हैं। बी वाले के अंदर पहले ये परपेंडिकुलर है तो इनका डॉट लेंगे तो माइनस थ्री इंटू थ्री के टू के इंटू वन और टू इंटू माइनस सेवन ये जीरो करेंगे तो यहाँ से के की वैल्यू माइनस टू आ जाएगी। तो के की वैल्यू जैसे ही आपके पास माइनस टू आएगी तो ये वाला बन जाएगा माइनस फोर और ये वाला बन जाएगा माइनस सिक्स। अब बोल रहा है एक ऐसी लाइन निकालो जो इससे जा रही है three four seven, three minus four seven से, तो x minus x one, y minus y one, z minus z one ये नीचे आएगा और नीचे जो आपके पास डायरेक्शन रेशियो होंगे लाइन की ए बी सी, क्योंकि ये इन दोनों एल वन एल टू के परपेंडिकुलर है, तो अपन क्या करेंगे इन दोनों लाइंस का जो डायरेक्शन रेशियो है इनका क्रॉस प्रोडक्ट लेकर अपन ये डायरेक्शन रेशियो ए बी सी निकाल सकते हैं। तो वेक्टर थ्री डी के काफी क्वेश्चंस आए। थर्टी फोर पे आते हैं, बोल रहे हैं मैट्रिक्स यूज करो, है ना, यूजिंग द प्रोडक्ट, इस प्रोडक्ट का यूज करके आप इसको सॉल्व करो। तो आप जैसे ये प्रोडक्ट निकाल सकते हो, तो पहले तो प्रोडक्ट निकालोगे आप, प्रोडक्ट क्या आएगा, तो प्रोडक्ट आ जाएगा आपके पास वन, फिर आ रहा है आपके पास वन प्लस फोर्टीन और माइनस फिफ्टीन यानी कि जीरो। फिर वापस आप करोगे अगला कैलकुलेट तो टू माइन, तो ये मेरे को लग रहा है ये वापस आपकी आइडेंटिटी मैट्रिक्स ही आ जाएगी, है ना। तो वो इसीलिए दे रखी होगी ताकि ये बताने के लिए कि ये दोनों जो है ये एक दूसरे के क्या हैं, इनवर्स है। फिर आप इस पर आओगे तो आप इसको पहले ए इंटू एक्स बराबर बी इस फॉर्म में रिप्रेजेंट करके उनको बताओगे, तो A matrix one two minus three three two minus two two minus one one यही बन जाएगा। सॉल्यूशन आपको निकालने हैं एक्स वाई जेड और ये सिक्स थ्री टू आएगा। तो अब जो इन्होंने दिया इसका यूज अपन कैसे करेंगे कि आप पहले इसका डिटर्मिनेंट निकाल के बताओगे कि डिटर्मिनेंट जीरो नहीं है, मतलब यूनिक सॉल्यूशन है, तो एक्स वाई जेड जो आपके सॉल्यूशन है वो क्या हो जाएंगे ए इनवर्स बी के बराबर। ए इनवर्स मतलब इसका इनवर्स, और इसका इनवर्स इन्होंने क्वेश्चन में हेल्प कर दी, तो ये ए इनवर्स बी के बराबर होंगे और ये आ जाएगा zero one two minus seven seven minus seven minus seven five minus four और साइड में जो सिक्स थ्री टू दे रखा है। तो ये भी सिंपल था, इजीली फाइव मार्क्स स्कोर कर सकते थे। सेक्शन डी के लास्ट क्वेश्चन में बोल रहा है स्केच करो एक्स मॉड एक्स का ग्राफ और एरिया बताओ माइनस टू से टू। तो अगर x greater than equal to zero है तो एक्स इंटू एक्स बन जाएगा, एक्स लेस देन जीरो है तो एक्स इंटू माइनस एक्स बन जाएगा। तो जीरो के आगे वाई बराबर एक्स स्क्वायर बनाएंगे, जीरो से पीछे वाई बराबर माइनस एक्स स्क्वायर बनाएंगे। माइनस टू से टू एरिया चाहिए तो ये वाला एरिया ले लेंगे पहले और फिर उसमें ये वाला एरिया ऐड कर देंगे। वैसे सिमेट्रिकली होगा बट फिर भी हमें निकालना तो पड़ेगा। तो जीरो से टू एक्स स्क्वायर लेंगे पहले तो, और फिर जो दूसरा वाला होगा, क्योंकि ये एरिया नेगेटिव आ रहा है तो आपको इसका साइन चेंज करना पड़ेगा, माइनस टू से लेकर के ज़ीरो, और यहाँ पर आ जाएगा आपका माइनस का एक्स स्क्वायर, इस तरह से। तो अब आप यहाँ पर इसको क्या कर सकते हैं, बड़े ही आराम से कैलकुलेट कर सकते हैं, और कैलकुलेट करने के बाद फिर अपन दोनों को क्या कर देंगे, ऐड कर सकते हैं, है ना। तो अगर आपको यहाँ पे ये माइनस और नहीं चमकता तो बेस्ट तरीका है कि मॉड ले लो, दोनों का अलग अलग मॉड लेके ऐड कर देंगे। फिर एक और तरीका है कि इंटीग्रेशन से एरिया बाउंडेड बाय एलिप्स निकालो, तो पहले 225 से आप डिवाइड कर दोगे, तो वैसे तो आपको पाई ए भी पता होता है, पर ये पूरा नहीं पूछ रहा है, ये एलिप्स का सिर्फ माइनस टू से टू पूछ रहा है। ये उल्टा मेरे को थोड़ा सा ज़्यादा लेंदी लग रहा है, तो आप यहाँ पर एलिप्स निकाल सकते हो। फिर आपको माइनस टू से टू मतलब ये वाला रीजन चाहिए एलिप्स का, एक्स एक्सिस के साथ जो भी एरिया बाउंड कर रहा है, तो जो भी एक्स एक्सिस के साथ एलिप्स एरिया बना रहा है, तो आपको पहले वाई को एक्स के टर्म्स में लिखना पड़ेगा, है ना, और उसके बाद आपको इंटीग्रेट करना पड़ेगा। अब ये क्वेश्चन में इन्होंने दिया नहीं है साफ साफ कि ऊपर नीचे वाला दोनों लेना है क्या, बट क्योंकि सिर्फ एक्स एक्सिस के साथ पूछ रहा है तो I think एक ही हिस्सा होगा, बट मैं श्योर नहीं हूँ इसलिए मैं इसको अटेम्प्ट नहीं करूँगा। तो अदरवाइज माइनस टू से टू मान लो ऊपर वाला हिस्सा चाहिए, तो आप y को x के फॉर्म के अंदर क्या कर दोगे, रिप्रेजेंट कर लोगे उधर भेज के, है ना। तो वहाँ से आप फिर जो भी आपके पास आता है ये वाला पार्ट, ये आप इंटीग्रेट कर लोगे। फिर ई पर आ जाते हैं सेक्शन फोर, तीन केस स्टडी। पहली केस स्टडी में अपन को ओरिजिन ओ दे रखा है और डी ए वी तीन स्टार्स की लोकेशन है, two comma three comma four, seven comma five comma eight, minus three comma seven comma eleven. अब पहले वाले के अंदर फर्स्ट में पूछ रहा है how far is star V from star A, कि वी और ए के बीच में डिस्टेंस बताओ, तो दोनों वेक्टर का डिफरेंस ले लेंगे और मॉड कैलकुलेट कर लेंगे, तो ये ten i minus two j minus three k आ जाएगा और इसका मॉड ले लेंगे तो I think root hundred and thirteen आ रहा है। नेक्स्ट बोल रहा है find a unit vector in D A vector, तो डी ए वेक्टर बनाना है तो ए के पोजीशन वेक्टर में से डी हटा लोगे तो ये आएगा five A, five i cap, two j cap, eight minus four होता है four k cap. Unit vector के लिए आप क्या करोगे, five i two j four k को उसके मैग्नीट्यूड यानी twenty five plus four plus sixteen root forty five जो आ रहा है उस रूट फोर्टी फाइव से डिवाइड कर दोगे, तो बड़ा ही सिंपल है। और थर्ड पार्ट जो है उसके अंदर बोल रहा है एंगल वीडीए बताओ या प्रोजेक्शन बताओ, तो एंगल वीडीए बड़ा ही आसान है। एंगल वीडीए कैसे बताएंगे, तो वीडीए के बीच में एंगल चाहिए तो वीडी डॉट डीए कर देंगे, ये mod VD mod DA cos theta होगा, बाद में मॉड वीडी मॉड डीए से डिवाइड कर लेंगे ऐसा। तो वीडी वेक्टर इन दोनों, वीए वेक्टर इन दोनों के, डी, अच्छा डीए और एवी चाहिए तो डीए वेक्टर तो ये रहा, और वीडी वेक्टर निकाल सकते हैं, तो वीडी वेक्टर के लिए डी में से वी हटा देंगे, two i cap minus minus three i cap, three j minus seven j और फोर के माइनस इलेवन के।
तो अब वीडी का मॉड निकाल सकते हैं, डीए का मॉड निकाल सकते हैं, दोनों का डॉट निकाल सकते हैं। तो बड़ा सिंपल था, प्रोजेक्शन भी आप निकाल सकते थे। नेक्स्ट के अंदर प्रोबेबिलिटी है, रोहित, जसप्रीत, आलिया तीन कैंडिडेट्स हैं और हर एक ने सेम पोस्ट के लिए प्रोबेबिलिटी से अप्लाई किया है। रोहित के सिलेक्शन की, जसप्रीत की और आलिया के सिलेक्शन की प्रोबेबिलिटी दे रखी है और इंडिपेंडेंट है। ये इंपॉर्टेंट बात है कि ये दोनों एक दूसरे से, रोहित, जसप्रीत और आलिया, इन तीनों की प्रोबेबिलिटी एक दूसरे से सिलेक्शन के लिए इंडिपेंडेंट है। मतलब P of A intersection B P A into P B होगा। अब बोल रहा है प्रोबेबिलिटी बताओ, इनमें से कम से कम एक सेलेक्ट हो गया तो टोटल में से मैं वो हटा दूंगा जब इसमें से एक भी सेलेक्ट नहीं हुआ है, और एक भी सेलेक्ट नहीं हुआ मतलब रोहित भी नहीं हुआ है, एंड तो इनटू लगा रहा हूं, वहां बोर्ड में आपको स्टेटमेंट लिखना पड़ेगा। इंडिपेंडेंट है इसलिए मल्टीप्लाई कर पा रहे हैं, ना रोहित सेलेक्ट हो, ना जसप्रीत, ना आलिया, इसकी प्रोबेबिलिटी। फिर बोल रहा है ये प्रोबेबिलिटी बताओ कि जसप्रीत सेलेक्ट हो गया है गिवन that Rohit नहीं हुआ है, तो ऊपर इंटरसेक्शन आएगा, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला है ना। तो अब इसमें क्योंकि ये इंडिपेंडेंट है ना, तो ये अल्टीमेटली आंसर जो होगा वो सिर्फ पीजी के बराबर आएगा, क्योंकि इंडिपेंडेंट है तो रोहित के होने या नहीं होने का जसप्रीत पे फर्क नहीं पड़ेगा, तो आंसर जो आएगा वो जसप्रीत वाली ही प्रोबेबिलिटी आ जाएगी। और फिर बोल रहा है exactly one of them select, मतलब रोहित सेलेक्ट और जसप्रीत सेलेक्ट नहीं हुआ, आलिया सेलेक्ट नहीं हुई, प्लस रोहित सेलेक्ट नहीं हुआ, जसप्रीत हो गया, आलिया नहीं हुई, प्लस रोहित जसप्रीत दोनों नहीं हुए, आलिया सेलेक्ट हो गई। तो इसके अंदर रोहित इंटू जसप्रीत नहीं हुआ इंटू आलिया नहीं हुई, प्लस रोहित नहीं हुआ इंटू जसप्रीत हो गया इंटू आलिया नहीं हुई, और लास्ट में रोहित भी नहीं हुआ, जसप्रीत भी नहीं हुआ, पर आलिया सेलेक्ट हो गई। तीनों को ऐड करना पड़ेगा, स्टेटमेंट आपको बोर्ड के फॉर्म के अंदर लिखने पड़ेंगे। थर्ड पार्ट में और देके बोला था एग्जैक्टली टू सेलेक्टेड, वो और कॉम्प्लिकेटेड था। लास्ट एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का लग रहा है, a store is is selling calculators at 350 each. फिर बोल रहा है मार्केट सर्वे ने इंडिकेट किया कि अगर हम रिड्यूस कर देते, that a reduction in price P increases the number sold by X units, है ना। तो the relation between price and quantity sold is given by this, तो ये दे रखा है, है ना। अब ये बोल रहा है कि मार्केट सर्वे ने बोला कि अगर प्राइस पी रुपीज से कम करते हैं तो यूनिट्स जो है वो एक्स इंक्रीज हो जाती है क्वांटिटी में। तो बोल रहा है कि determine the number of units X that should be sold to maximise the revenue function. Revenue function का मतलब होता है हर एक कैलकुलेटर की कॉस्ट इनटू उसकी प्राइस, और पी ऑफ एक्स जो है प्राइस फंक्शन वो इन्होंने दे रखा है जो कि बराबर है किसके, 450 माइनस एक्स बाई टू के। तो x into four fifty minus x by two ये ऐसा बन गया। अब मैक्सिमाइज करना है बेटा तो इसका डिफरेंशिएशन क्या करना पड़ेगा आपको, जीरो करना पड़ेगा। तो डिफरेंशिएशन करेंगे अगर अपन तो अपने पास ऐसा आ जाएगा, तो x की वैल्यू आ जाएगी 450 और 450 इसमें रखेंगे तो प्राइस आ जाएगी 225।
तो नंबर ऑफ यूनिट्स 450, प्राइस 225। फिर what rebate in price should be given, तो पहले प्राइस थी आपके पास 350, अब आपने 225 कर दी, तो रिबेट कितनी हो गई, 350 माइनस 225, 350 माइनस 225 अपन निकाल सकते हैं। तो ये ओवरऑल पेपर था। आई थिंक आप इसके अंदर 100 आउट ऑफ 100 भी स्कोर कर सकते थे अगर आपके पास ये पर्टिकुलर सेट आए। और बाकी सेट, अ, जो भी हैं उनके अंदर आपका कैसा हुआ, Set 2 के अलावा आपने कौन सा सेट किया है वो आप कमेंट्स में मुझे बता सकते हैं, या आपके कितने एक्सपेक्टेड मार्क्स हैं आप बता सकते हैं। 80 मार्क्स का आई थिंक पेपर होता है, 20 इंटरनल है, तो 80 में से 80 आई थिंक अपन ला सकते थे। तो थैंक यू SpeedSolutions के लिए बने रहने के लिए। तो बाकी भी बोर्ड के अलावा जेई, ओलंपियाड्स, बाकी सारे पेपर्स और डिस्कशन और वीडियोस आते रहते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और जल्दी मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू एवरीवन।